ए पिक्चर इस ओर्ट ए थाउजेड वार्स तो इसलिए आपको सारे पोस्ट में जितना हो सके यूजफिल इमेज़ेस इस्तिमाल करना चाहिए आज हम बात करेंगे कि आप Google से केस से कॉपरेटर फिर इमेज़ इस्तिमाल कर सकते हो क्यूंकि आप अगर कॉपरेटर इमेज़ इस्तिमाल करते हो तो कोई आपके ब्लॉग पे श्ट्राइक लागा सकता है या आपको Google Adsense का आप्रभाल सायद नहीं मिलेगा हब दोस्तों मैं हो चांदान आप देख रहे हैं हिनिवायन कारी अगर आपने अपित्र हम सब्सक्राइब नहीं किया तो निच्छापकर बटन देखिया उससे द्वागा चल्ण को सब्सक्राइब कर दीजे और नोटसें पाने के लिए बेल को ज़ेरो दवाईए मैं सोच रहा हूँ कि मैं ऐसे यूजफुल छोड़ो टिप्स प्राक्टिकल के साथ आपके लिए हर एक दो दिन में लादगी कोसिस करूँगा क्यूंकि जो लंबे एक्स्टों में होते हैं वो मैं पूरा नहीं बना पाता मुझे एक वीक लग जाता है क्योंकि बहुत सार क तो हम कौन सा अवस्तिन का इस्तिवाल करें, तो बैतर हगा मैं आपको मेरे कम्ठर स्कीन पर लेकर चलता हूं कम बात करते हैं ज़दा प्रास्क्रियाल करते हैं कि मैं जो देख रहा हूं यूटूबप बस बीशिख चल रहे हैं चलता है मेरे Comproskin ले मुझे लगता है कि आप मैंसे बहुत को यह चीज पता होगा अगर आपको यह नहीं पता तो आपके लिए है अगर आपको पता है तो बहुत बहुत कान्याचु लेसंस आपको यह चीज पता है आपको Google Image बजाना है और सर्च करना है सपोर्च मैंने तो देखिए बहुत सारे इमियस आगे लेकिन हमको नहीं पता कि हम कौन सा इमेज इस्तिमाल करें और कौन सा नहीं तो यहां पर आपको एक अप्शन दिखेगा टूल्स का टूल्स पर क्लिक करिए और यहां पर एक अप्शन है usage rights यहां आपको दो अप्शन दिखेगा creative common license और है commercial and order license तो जो creative common license होता है इसमें जितने सारे इमेज आते हैं आप इनको कहीं पे इस्तिमाल कर सकते हो इनके साथ को साथ छैट ठाने कर सकते हो कुछ भी कर सकते हो इसमें कोई problem नहीं है मैं यह image हो गया, इसको download कर सकता हूँ, यह image हो गया, कोई मैं इस्तमाल कर सकता हूँ जो दूसरा license है, ओ है commercial and other license यह बस आप commercial purpose के लिए use कर सकते हो, लिकिन मैंने जितना study किया है, इसमें आपको जितना भी image मिलेगा जब commercial purpose के लिए है, तो इसमें जो image आपको मिलेगा, ओ ऐसे साइट से मिलेंगे, जो की image बेजते हैं, ज्यातर vector stock हो गया, फिर हो गया, तो आप watermark साइट से इसमाल कर सकते हो, देखो quality कैसे खड़ाब है इन सब का, देखिए बहुत खड़ाब quality है, बहुत low quality है, तो अगर आपको इसमाल ही करना है, तो creative common license जो है, इसको इसमाल करो, इसमें आपको उससे बहतर quality का image मिल जाएगा, यह देखिए बहतर quality है सबी images है यह चोटा है, और आपके लिए इसमाल करने के लिए ठीक है, आप इसको जैसे सही है, आपमें blog में इसमाल कर सकते हो, इसमें कुछ element add कर सकते हो, colors change कर सकते हो, आपका मर्जी आप जो चाहिए इसके साथ कर सकते हो, तो यह था छोड़ा सा trick, अगर आप यह all में click रहेगा, option स्लेक्ट रहेगा, तो आपको पता नहीं चलेगा कौन साइमेज किया है, पहले इसमें चार option आते थे, usage rights में, लेकिन अभी दो है, आपको creative common license यूज करना है, तो यह रा creative common license, उमीद है कि आप सभी को यह video पसन आया होगा, ऐसे ही मैं हर एक दो दिन में, चोटा-चोटा SEO tips या blogging rated tips देता रहोंगा, जो कि बहुत कम टाइम में खतम हो जागा है, यह थोड़ा video लंबा हो गया, क्यूंकि मैं थोड़ा जादा बोल दिया कि मुझे क्या करना है, उमीद है कि आप सभी को वीडियो पसन आगा, वीडियो पसन आपको लाइक करिए, अगर आपको सुजा झाल